चकोतरा को इंग्लिश में क्या कहते हैं ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। चकोतरा को इंग्लिश में Grapefruit कहा जाता है, Grapefruit. और चकोतरा जो है वो संतरे जैसा ही एक फल होता है, यानी कि एक प्रकार की छोटी नारंगी आप इसे कह सकते हैं। या चकोतरा एक सिट्रस फल है जो संतरे के परिवार से संबंध रखता है और कच्चे चकोतरा का रंग हरा होता है और पकने के बाद हल्का नारंगी या पीला होता है। यह स्वाद में खट्टा होता है और चकोतरा स्वास्थ्य के लिए बहुत लाभदायक होता है। तो चकोतरा को इंग्लिश में आप Grapefruit कह सकते हैं। दिखने में कुछ संतरे जैसा सा ही होता है।
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।